आपको बताने वाले हैं कि SIM card reader क्या होता है आपने SIM card तो सुना होगा लेकिन SIM card reader क्या होता है यह जम बताने वाले आपको तो इसको देखेगा और अगर आपको useful लगे तो आप जरूर इसको खरीदेगा जिससे कि आप अपने work को अच्छा perform कर पाईए तो सबसे पहले जान लेते हैं कि what is a SIM card device SIM card के बगार आप smartphone में ना तो calling कर सकते हैं और ना ही internet का इस्तेमाल कर सकते हैं तो कुल मिलाकर ये एक बहुत ज़रूरी component है तो smartphone के लिए बहुत ज़रूरी होता है यहां तक कि इसे अब tablet में भी लगाया जाता है और इसमें ही आपको internet और calling service की offer की जाती है तो SIM card अल्मोस्स सभी लोग खरीते हैं अपने phone के लिए जो आप tablet में भी लगने लगी है, router में भी लगने लगी है SIM card में आपके जरूरी number सुरचित रहते हैं जो सभी को पता है अगर phone number ना हो तो आप phone से कोई बात नहीं कर सकते हैं जिसमें आप अपने smartphone में लगा कर read कर सकते हैं हलाकि क्या होगा अगर आपके पास कोई पुराना SIM card है जिसके number आप अपने PC में सुरचित रखना चाहते हैं ऐसे आपको एक खास device के जरुद करती है और यह device है SIM card reader अब आपके phone बहुत जल्ली भर जाता है storage खतम जाती है और आप परिशान हो जाते हैं आपका phone hang होने लगता है तब आपको जरुद पढ़ती है कि आप अपने phone के backup को computer में या किसी और device backup device में SD card में रखें तो इसके लिए SIM card reader बना है जो almost pen drive जैसा दिखने नों होता है और यह आपके सारी information को easily पढ़ सकता है क्या है SIM card reader तो अब हम लोग जानते हैं कि SIM card reader जो pen drive जैसा दिखने वाला device है वो क्या है आपको बता दें कि SIM card में सुरचित नमबरों को दूसरी जगा करने यह device इस्तिमाल किया जाता है इसको ज़्यादा तर हम लोग किसलिए इस्तिमाल करते हैं डेटा को transfer करने के दो जैसा यह pen drive जैसा दिखने वाला device है जिसे आप आसानी से अपने pocket नं carry कर सकते हैं इसे किसी smartphone की तरह ही SIM slot होता है साथ ही इसे pen drive की तरह laptop में भी लगा रिया सकता है ऐसे मैं आप अगर अपने SIM card मौदा details को laptop में copy करने के बारे में विचार कर रही है तो यह device आपने काम आ सकता है इसमें सबसे simple क्या है यह pen drive जैसा device है जिसमे phone के SIM card को insert कर दिया जाता है और यह SIM card को read कर लेता है और यह USB जैसा होता है तो यह laptop में लग जाता है और जब laptop में लग जाता है तो आप असानी से इसके data को computer में transfer कर सकते हैं इसकी कीमत Amazon पे 849 rupees दी हुए है लेकिन यह depend करता है different phone के device के हिसाब से इसकी कीमत different होती है क्योंकि iOS different होता है iPhone different होता है Android different होता है तो उसकी working style different होती है तो उसका device भी different होता और उसकी कीमत भी different होती है तो यह बहुत ही जरूरी device हो गया आजकल के digital era में क्योंकि लोग बहुत जादा computer पे काम करने लिए पहले की अपी इच्छा तो इस device को अगर आप खरीड लेते हैं तो आपका phone का backup बनना बहुत easy हो जाता है इस तरह एक उपनण के साथ उप्योग करता आम तोर पर Microsoft आम तोर पर आप अपने SIM card उसी तरह डालता है SIM card में उसी तरह इसे डालता है जैसे की phone के साथ करता है एक बार यह हो जाने के बाद यह device computer में plug कर सकता है तो device और उसके साथ जुड़े software के अधार पर कई कारी करने में सच्छा हो जकता है अब आप SIM card तो इसमें डाल देता है लेकिन उसकी working के लिए आपको कुछ software के भी जरुद पड़ती है तो उस software को जब आप install कर देता है तो यह device USB port के through computer में लग जाता है और आप उसके साथ काम कर सकते हैं यह मतलब read भी कर सकता है और write भी कर सकता है एक USB SIM card reader उप्योग करता को Microsoft Outlook यह अन्य पता पुस्तिका जैसे कारी कमोंग अपने संपर्त जाहरें कारी आयात करने के निकिती दे सकता है अब Microsoft Outlook अल्मोस सभी वो लोग जानते होंगे जो काफी दिन से computer use कर रहे हैं उसके तुर्व आप email भी कर सकते हैं और उसके तुर्व आप लोगों के contact को भी store कर सकते हैं तो वहां से यह contact करके आपके सारे contact information को import कर लेता है उन लोगों के लिए जिनके पास बहुत सारे संपर्थ हैं और जो एक सुलब backup चाहते हैं डिवाइस आम तोर पर किसी विव्यक्ति को SIM card पर संपर्थ जानकारी प्रतिबंदित करने की अभी देता है तो यह easily आपके contact को import और export कर सकता है अब import-export easily करने की वज़ा से आप अपनी information को अगर आपका कोई पुराना SIM है और अब वो latest 5G के हिसाब से या 4G के हिसाब से काम नहीं कर रहा है और आप उसके contact को अपने computer में लाकर के फिर नए device में डालना चाहते हैं इस card की माध्यम से आप उस SIM card को जए contact को read करके computer में डालके और नए device के import कर सकते हैं वह folder को खोजने हटानी है बनाने में सच्छम हो सकता है अब इसकी साहता से आप folder बना भी सकते हैं, search भी कर सकते हैं और हटा भी सकते हैं that means इसमें read भी facility और write भी facility है जैसा कि phone के SIM में होता है और आपने मेरे ख्याल से use भी क्या होगा जब video बनाते होंगे तो उसमें से information SIM card में से हटाते भी होंगे, export भी करते होंगे और import भी करते होंगे बस यह device जो है USB में लगकर easily computer के साथ connect हो जाता है, तो आपको बार बार phone का charger लगाकर computer से link नहीं करना पड़ता होगा आप इस device को सीधर USB में लगा दीजिए और आपका काम हो जाएगा, इन में से कुछ device user को SIM card पर लिखने की भी सुर्दा देते हैं और वो अपने computer पहले समझे ही जिन कारी को SIM card में निरियाद करने में भी सच्छम हो जकता है तो वहाँ से computer से आप data ले भी सकते हैं और बेज भी सकते हैं हलाकि अगर आप पैसा नहीं खर्चा करना चाहते तो आप फिर phone के connector को use करके ये काम कर सकते हैं लेकिन अगर जादा data है तो उसके लिए आपको इस device को अगर use करते हैं तो आप अपनी information easily transfer और import और export कर सकते हैं पुनरप्राप्ति सुदाओं के साथ SIM card reader भी जो लोग जानकारी पुनरप्राप्त कर सकते हैं अगर आपकी कोई data delete हो गया है खो गया है तो उसको भी आप इसमें recover कर सकते हैं जो सुदाओं आपको phone के SIM card में नहीं मिलती है एक बार data चला जाता तो फिर आप उसको recover नहीं कर पाते हैं जब तक कि आपने Google पे backup ने बना लियो अगर Google पे आपने backup बनाया है तो शायद आप data को recover कर सकते हैं पर इस device की help से आप data को recover भी कर सकते हैं So this is all today viewer इतना ही आज आपको बताना था अगर आपको यह पसंद आया हो तो प्लीज इस device को अगर आपके ज़्यादा data है तो यूज कर सकते हैं और लोगों में इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं जिससे कि आप यह जानिये कि यह device किस तरह का है और कैसे use किया जाता है और क्या इसका पाइदा है और इसको use करने से आप data कितनी easily एक device से दूसरे device में transfer कर सकते हैं SIM card reader के through अब यह device जो है इसमें ही SIM card insert कर दिया जाता हो और बाकी काम फिर USB card में इस device को लगाकर pen drive की तरह use दिया जा सकता है तो प्लीज अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को subscribe कर दीजेगा, channel को subscribe कर दीजेगा और press bell जरूर दबाईएगा जिससे कि आपको next video नई information के साथ मिलती रहे जो आपको helpful हो और अगर helpful है तो please comment जरूर करियेगा और बताईएगा कि अगर आपको किस specific topic पर कुछ information चाहिए तो आप comment में जरूर बोलेगा Thank you